नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में और एक नए दिन की शुरुआत के साथ मैं RAJESH SIR 8 June के महत्वपूर्ण घटनाओं की ओर आपको लेकर चलता हूँ। 8 June 1936 भारत की सरकारी रेडियो सेवा जिसे इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस के नाम से जाना जाता था, उसका नाम बदलकर ऑल इंडिया रेडियो, जिसे हम लोग आकाशवाणी भी कहते हैं, उसकी आ, उसका नाम बदला गया। 1935 को इंग्लैंड के लियोनेल फिल्डेन को भारत के पहले कंट्रोलर ऑफ ब्रॉडकास्टिंग का आ, बनाया गया। उस समय वह बीबीसी से आए थे, यानी इससे पहले उन्होंने बीबीसी के लिए कार्य किया था। तब देश में रेडियो को इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग के नाम पर जाना जाता था। भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत वर्ष 1927 में मुंबई, अर्थात उस जमाने के बंबई, और कोलकाता, यानी कि उस जमाने के कलकत्ता में दो निजी ट्रांसमीटरों के साथ शुरू हुआ था। धीरे धीरे ये कार्यक्रम अंग्रेजों की ओर से सरकारी सेवा के रूप में बढ़ा और निजी ब्रॉडकास्टरों ने भी अपना योगदान इसमें जारी रखा। अगर इसी योगदान को देखा जाए, निजी तौर पर देखा जाए, तो 1942 में होने वाला जो भारत छोड़ो आंदोलन है, उसमें भी आप देखेंगे कि रेडियो ने एक बहुत ही, निजी रेडियो ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह किया था। और 1942 में जिस निजी रेडियो का संचालन उषा मेहता के नेतृत्व में किया गया, उसमें ननका मोटवानी, जो कि अमेरिका में रहने वाले भारतीय उद्योगपति थे, जो कि इसी रेडियो का से जुड़े हुए एक उद्योगपति थे, उन्होंने अपनी मदद किया। तो रेडियो भारत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण यंत्र के तौर पर रहा, एक लंबे समय तक बड़ा जबरदस्त योगदान दिया और भारत को तत्कालीन समय के जो लेटेस्ट न्यूज़ होती हैं उनसे जोड़ने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका को अदा किया। एक अन्य घटना की ओर चलते हैं, एयर इंडिया। 1948 में एयर इंडिया, जो कि भारत की पहली हवाई जहाज कंपनी के तौर पर जाना जाता है, तो एयर इंडिया ने भारत और ब्रिटेन के बीच पहली हवाई सेवा की शुरुआत की। जब इस कंपनी को, एयर इंडिया को स्थापित किया गया, तो ये शुरुआत दौर में ये कंपनी वर्तमान समय की टाटा कंपनी के द्वारा शुरू किया गया था और आज भी अगर आप देखेंगे तो एयर इंडिया को वापस टाटा कंपनी को दे दिया गया है। एयर इंडिया भारत की पहली विमान सेवा, जिसे भारत के भीतर और बाहर एक किफ़ायती विमान सेवा के रूप में माना जाता है वर्तमान समय में भी। इस सेवा ने दोनों देशों के बीच संबंधों को पुख्ता करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। 1948 जब इस विमान सेवा की, जो कि इंग्लैंड और भारत के बीच हुई, इस विमान में टाटा कंपनी के मालिक कह सकते हैं या टाटा कंपनी के सीईओ कह सकते हैं, जहांगीर रतन टाटा और नवाब अमीर अली जैसे दिग्गजों ने सवारी की और भारत से ब्रिटेन की यात्रा पूरी की। एयर इंडिया का मालाबार प्रिंसेस नामक जहाज़ 40 सीटों वाला था, जो कि भारत से ब्रिटेन की यात्रा करने वाला पहले जहाज़ के तौर पर था। इस जहाज़ की कमान केपी गुलदार जी के हाथों में थी। उस समय बंबई, जिसे आजकल मुंबई कहा जाता है, और लंदन के बीच की दूरी करने का समय 24 घंटे में पूरा होता था। आज की अगर बात करें, वर्तमान समय में यह दूरी लगभग 10 घंटे में पूरी की जाती है, क्योंकि लगातार विमानों को लेकर विमा विमानन सेवा को लेकर अगर बात किया जाए तो उसमें रोज नई तकनीक और गति पर ज़बरदस्त रूप से कार्य किया गया। 8 जून से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियों और घटनाओं की चर्चा मैंने आपके साथ किया है और आज की चर्चा को हम लोग यहीं तक रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को। Have a good day.